मुअज़्ज़िज़ मेहमानों, हम प्रोग्राम के इख्तितामी मराहिल की तरफ जा रहे हैं। यहाँ मैं इस हस्ती का जिक्र करना चाहूँगी जिनका नाम हमारे घर में सर द ग्रेट बोला जाता है। जब कहा जाए सर द ग्रेट तो सब समझ जाते हैं वो शख्सियत कौन है। यकीनन आप लोग भी समझ गए होंगे कि मेरा इशारा वाकई में sir the great sir Shihan Inayatullah Khan की तरफ है। तो मैं मैं grandmaster से दरख्वास्त करूँगी कि वो स्टेज पर आएँ और अपने ख्यालात का इजहार करें।
बैठे बैठे प्लीज़। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। प्लीज़ बैठे, please. Thank you very much. आप लोगों के प्यार का बहुत शुक्रिया। प्लीज़ बैठे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं उन तमाम ब्लैक बेल्ट्स को मुबारकबाद पेश करता हूँ जिनकी वजह से आज मुझे मौका मिला कि मैं इस पुरवकार तकरीब में इसका हिस्सा बना। मैं अपनी फैमिली के साथ आया। ये पुरवकार तकरीब इसलिए कि इसमें फैमिलीज़ आई हैं। हमें मुझे अकेला बुला लेते थे, कई दफ़ा आए, कराटे किए, बेल्टें दी, टेस्ट लिए, लेकिन आज बहुत अच्छा लगा कि ये आप लोग अपनी फैमिलीज़ को साथ लेकर आए हैं। मैं आपकी फैमिलीज़ को, आपके बच्चों को दिल की गहराइयों से सलाम पेश करता हूँ। हर उस शख्स को जिसने पिछले तीस, पैंतीस, चालीस साल से पहले शोतोकान कराटे को, फिर सेंटर ऑफ एक्सीलेंसी के साथ मुंसलिक रहे, किसी ना किसी तरीके से किसी ना किसी दौर में अपनी खिदमात पेश करते रहे और इंशाअल्लाह कर रहे हैं और इंशाअल्लाह दे विल बी, अब हम लोग सब will be the part of CentreofExcellence in the future. मेरी सबसे पहले मैं ये बात बतलाऊं कि मुझे अगर सिर्फ आरिफ साहब के बारे में बोलना हो तो आरिफ साहब का ताल्लुक मेरे साथ तकरीबन पैंतीस साल का है, शायद इससे ज़्यादा हो। उसमें से कुछ गैप आया, आठ दस साल ये गए, हिजरत करके कहीं गए। तो मैं छोटी छोटी बातें साथ साथ बताता रहूँ क्योंकि हमारी कराटे में मेरा आरिफ साहब के साथ ताल्लुक उस्ताद शागिर्द वाला, मोहब्बत वाला, इश्क वाला रहा है। मेरे बच्चे पूछते थे कि आरिफ साहब किधर चले गए, या कोई और लोग जो सीनियर्स होते थे आरिफ साहब के दौर में और वो फिर मेरे साथ रहे, आरिफ साहब का गैप आया। तो मैं उन्हें बतलाता था कि मेरे पास जो आ जाता है वो सोना होता है, गोल्ड। आरिफ साहब गए हैं टू बिकम कुंदन, सोने को कहते हैं ना पिघल के और कुंदन होने के लिए। तो आरिफ साहब दस बारह साल के बाद आए वापस with the grace of mighty Allah. ये वाकई कुंदन होके आए मेरे पास और I feel proud. Arif साहब की मिसेस जब मेरे घर आई आफ्टर लॉन्ग टाइम, तो मेरे बच्चों ने, मेरी बड़ी बेटी है मोना, वो इनको जानती है कि आरिफ अंकल हैं बचपन से, क्योंकि आरिफ साहब का मुकाम वो रहा है कि जब मेरा मेरा वलीमा था तो मेरी मेरी बेड वो सॉरी बेड पे कह रहा हूँ <laughs> मेरे साथ इनका सोफ़े पे, वलीमे वाले सोफ़े पे मुझसे पहले ये जाके बैठे हुए थे। मेरी वाइफ अक्सर पूछती थी आरिफ किधर गया, तो मैं बतलाता था, मैं क्या आएगा, वापस आएगा इंशाल्लाह, और वो कुंदन होने गया है। और you believe मी में कोई कोई लफ्ज़ ज़िंदगी में निकलता है, इंसान के दिल से निकलता है। और वाकई जब आरिफ साहब आए अपनी फैमिली के साथ, तो मैंने और मे, मेरी वाइफ ने एकदम कहा कि ये घर वो है जहाँ आपको शादी के दूसरे तीसरे दिन आना चाहिए था, आज आप तीन बच्चे लेके आ गई हैं मेरे घर में, ठीक है। लेकिन हमें उम्मीद थी, यकीन था कि इंशाअल्लाह time will come, will will all together. और ये आरिफ साहब आए। आरिफ साहब के आने से ये हुआ कि आप लोग सारे आ गए, मेरी मेरा गुजरा हुआ वक्त आ गया। मुझे नहीं लग रहा कि आज मैं आ, मुझे याद है कि उकाड़ा से कुछ लोग लाहौर गए और उन्होंने बताया मेरे teacher को, जनाब काजी शाहीन आज़म साहब को, कि जी हमारे कराटे क्लब बहुत अच्छा है, हमारे जो teacher हैं वो चले गए छोड़ के हमें। जनाब सर्व कमांडो साहब, बहुत बड़ा नाम था उनका कराटे का उस वक्त। मुझे, मैं बहुत मुख्तसर बता रहा हूँ क्योंकि मैं पहले बताने लगा, बाद में दूसरी तरफ चला गया कि अगर मैं तीस साल के बारे में बतलाऊँ या पच्चीस साल का रिलेशन बतलाऊँ, एक घंटा मुझे चाहिए एक साल के लिए बोलने के लिए। तो लेकिन आरिफ साहब ने बतलाया कि ये प्रोग्राम आज ख़त्म करना है, ठीक है। इस वजह से मैं एक घंटे की बजाय हम मैं सिर्फ एक साल को एक मिनट पे I will try my best to speak about him. और मैं जब सेलेक्ट होके यहाँ शाहीन कराटे सेंटर, मेरे teacher ने मुझे यहाँ भेजा, ये था उन्नीस सौ अस्सी की बात है। उकाड़ा गोल चौक था, ऊपर एक ऑफिस था, मैं आके वहाँ बैठता था। खलील तबस्सुम साहब, अल्लाह ताला उनको खलीक रहमत में जगह अता फरमाए, फौत हो गए। उन्होंने मुझे इनवाइट किया, मैं सारे दिन बैठ के देखता था। ब्रिज था परली तरफ, उकाड़ा से आधे लोग इधर जाते थे सुबह को, शाम को वही लोग वापस आ रहे होते थे। मुझे लगता है बहुत छोटा सा उकाड़ा, और बहुत छोटा था उकाड़ा, इतना छोटा था कि नौ रुपये किराया होता था लाहौर से यहाँ आने का, और हर दूसरे दिन मैं आता था क्लास करवाने। बहुत सारी आ, देखें फीलिंग देखी, बहुत सारी आ, कामयाबियाँ देखी उस दौर में। उकाड़ा में हमने हर उस जगह पे कराटे करवाई जहाँ दस बच्चे खड़े होने के काबिल होते थे, सड़क पे, स्कूल में, आ, मुझे अब स्कूलों के नाम नहीं याद, प्रेस क्लब में, I mean so many places जहाँ जहाँ हमें जगह मिलती थी यहाँ कराटे कराने हम शुरू कर देते थे। फिर कंपनी बाग में शायद गए तो मुझे याद है कि ब्लैक ट्राउज़र पहना हुआ था आरिफ साहब ने, वाइट टी शर्ट पहनी हुई थी, और आए अस्सलाम वालेकुम वालेकुम, और इन्होंने कहा जी मैं पहले थोड़ी कराटे करता रहा हूँ, मैंने कराटे में एडमिशन लेना है, और मैंने कराटे शुरू कर दी। उन्होंने मुझे छः महीने इनको training करवाने के बाद, ऐसा उस वक्त कुछ लड़के यहाँ मुश्ताक साहब, सैफ साहब, दे वाज ब्राउन बेल्ट, वो लोग ब्राउन बेल्ट थे, और कुछ बहुत सारे लड़के थे जो मुझे, मैं माजरत के साथ कि उनके नाम भी नहीं याद रहे मुझे।
तो आरिफ साहब ने कराटे शुरू की तो आफ्टर सिक्स मंथ मुझे अंदाज़ा हुआ आरिफ साहब के का एटीट्यूड देख के मुझे अपने आप से लग रहा था, क्योंकि मैं पहले बताया हम लोग कराटे सिखाते नहीं रहे, हम लोगों ने कराटे पढ़ाई है, हम लोगों ने कराटे को इस तरीके से सिखाया है। मुझे लगा कि ये बंदा कोई ये कराटे सीखने नहीं आया, ये कोई मिशन है, कोई मकसद है, जो जिस तरीके से इन्होंने कराटे शुरू की। बहुत मुख्तसर बतला रहा हूँ कि आरिफ साहब को बहुत शौक़ होता था, लर्न किया इन्होंने कराटे इस तरीके से कि सीखी, रात को उसकी प्रैक्टिस की। फिर वो वक्त आ गया कि जब Arif Siddiqui, एक एक खिलाड़ी का, मैं बहुत शॉर्ट शॉर्ट बतला रहा हूँ, वेरी सॉरी, एक खिलाड़ी का कोई भी ड्रीम होता है किसी भी गेम में, किसी भी गेम में नेशनल चैम्पियन बन जाना, बहुत बड़ी बात होती है इंटरनेशनल चैम्पियन बन जाना। इनका गोल था वर्ल्ड चैम्पियनशिप में जाने का। मैंने बहुत जल्दी अंदाज़ा लगाया, आरिफ साहब मेरे बहुत करीब आ गए, करीब इस तरह से नहीं आ गए, करीब ऐसे करके आए कि मैं जो लेसन देता था, मेरा तरीका ये होता था कि तीन चार लोगों को मैं लेसन देता था और मैं इनको कहता था कि तीन तीन लेसन याद रखो, मैं लाहौर चला जाता था, मैं वापस आऊँगा तो ये पंद्रह लेसन हर बंदे को आने चाहिए। आरिफ साहब जूनियर थे उनसे, आरिफ साहब उनसे सीख लेते थे, लेकिन वो सीनियर थे, वो अनफॉर्चुनेटली सीख नहीं पाते थे, या वो फील करते थे कि यार इस जूनियर से मैंने क्या सीखना है। फिर वो वक्त आ गया कि उनके साथ इनका आरिफ साहब का ब्लैक बेल्ट का टेस्ट हुआ, जिन्होंने आरिफ साहब को कराटे में येलो बेल्ट देखा था। फिर बहुत बड़ा टेस्ट हुआ कराटे का, बहुत बड़ा फंक्शन हुआ। मुख्तसर ये है कि कराटे उकाड़ा ने, उकाड़ा में मैं अस्सी से आया यहाँ उकाड़ा में, और आरिफ साहब नाइनटी नाइन्टी वन टू में आई थिंक आए। और उसके बाद उकाड़ा ने, मैं हमेशा उकाड़ा के लिए दुआ गो रहता हूँ, इस शहर के लिए हमेशा मैं जब दुआ करता हूँ, यहाँ मुझे इज़्ज़त मिली, यहाँ मुझे बहुत पैसा मिला, यहाँ से मुझे गोल्ड मेडल मिला, सोने का प्योर गोल्ड मेडल। ये जो मेडल है ये इसके ऊपर पानी चढ़ा होता है, मुझे उकाड़ा वालों ने गोल्ड मेडल दिया। उकाड़ा में मुझे वो मिला कि pakistan की पूरी कराटे फेडरेशन, जैसे आज आप लोग खड़े हुए थे अभी इस्तकबाल करने के लिए, pakistan की पूरी क्रीम कराटे फेडरेशन के secretary, president and so many other people, वो सारे इस तरीके से लाइन में खड़े हुए थे मेरा इस्तकबाल करने के लिए, मुझे एक एक करके प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। उकाड़ा में हमने देखा कि इंटरनेशनल टूर्नामेंट हमने करवाया, उकाड़ा में इंटरनेशनल रेफर रेफरी रेसलर्स आए, उनके साथ हम लोगों ने मैच किए। उकाड़ा ने मुझे इतना कुछ दिया, लेकिन उसके बदले में मैंने उकाड़ा को सिर्फ एक Arif Siddiqui किया जिसने ये सब कुछ ऑर्गेनाइज किया। आरिफ साहब आप इंट्रोडक्शन करवाओ प्लीज़, आप बैठिए। थैंक यू वेरी मच। कुछ गेस्ट आए हैं हमारे।
ओकाड़ा ने मुझे इतना कुछ दिया कि मुझे यहाँ से ब्लैक बेल्ट मिले, यहाँ से वर्ल्ड प्लेयर मिले। ओकाड़ा, ओकाड़ा फिर आरिफ साहब ने बहुत जल्दी ये किया कि मुझे उस क्लब में से उस जगह जहाँ होटल में मैं रहता था, फवारा चौक के ऊपर ऑफिस में मैं रहता था, कभी-कभी जब मैं रात रहता था तो मुझे याद नहीं कौन सा होटल था, वहाँ मैं रहता था। फिर आरिफ साहब ने मुझे मौका दिया कि मैं आरिफ साहब के घर शिफ्ट हो गया। सुबह हम लोग एक ही कमरे में रहते थे। मुझे शर्फ हासिल हुआ जनाब हफीज़ सिद्दीकी साहब के साथ कुछ वक्त गुजारा, उनके साथ सुबह की चाय पीने का शर्फ हासिल हुआ, उनसे बहुत कुछ सीखने का शर्फ हासिल हुआ। हफीज़ सिद्दीकी साहब आरिफ साहब के फादर, अल्लाह ताला उनको खलीक रहमत में जगह अता फरमाए, वो ओकाड़ा की आ, उनको ओकाड़ा के जो पुराने लोग हैं, मुझे आपका नहीं पता, मेरा खुद गैप पड़ गया, उनको अल्लामा इकबाल का दर्जा देते थे कि ओकाड़ा में अगर कोई अल्लामा इकबाल हैं तो वो जनाब हफीज़ सिद्दीकी साहब हैं। मुझे मुझे बहुत मुझे बहुत प्यार, शफ़क़त मिली, दोस्ती मिली उनकी। हफीज़ सिद्दीकी साहब बहुत आई मीन ऐसे थे कि सुबह को हम लोग बैठते थे, उनसे मैंने बहुत कुछ ज़िंदगी में बहुत कुछ सीखा। स्पेशली मैं उनको जब सुबह को देखता, हम लोग सोते थे, बहुत लेट सोते थे रात को, आरिफ साहब training करते थे, सुबह छः बजे पाँच बजे जो भी टाइम उस वक्त होता क्लास के लिए हम लोग तैयार होना, चाय का कप हमने हफीज़ उनके साथ पीना, सुबह को वो तैयार होते थे। ये सुबह का तैयार होना, you believe मी कि मैंने उनसे सीखा है। मैं अभी भी मैं रिटायर्ड हो गया हूँ सुई गैस से, मैं अल्हम्दुलिल्लाह मेरी थर्टी टू एज हो गई है, लेकिन आज भी मैं सुबह को मेरी फैमिली सोई भी हो या जाग रही हो, सुबह को मैं उठ के अपने I get ready. मैं ये समझे कि मैं एक हफीज़ सिद्दीकी साहब की सुन्नत एक पूरी करता हूँ यार सुबह को उठना है तो फ्रेश होके बेहतरीन तैयार होना है। अच्छा, आरिफ साहब ने क्या आदत डाली, अभी आरिफ साहब जब आना शुरू हुए मेरे घर में संडे को, इन्होंने मुझे पूछना कि सर मैं आ रहा हूँ, नौ बजे आ रहा हूँ, आठ बजे इन्होंने मुझे बतला देना, कंफर्म कर देना, साढ़े आठ बजे बतला देना, छः बजे आ रहा हूँ, साढ़े पाँच बजे बता देना, तीन बजे आ रहा हूँ। तो मैंने अपने आप को प्रिपेयर करना शुरू कर देना, मैं अपने को तैयार करना शुरू कर देना, Arif Siddiqui आ रहा है। मेरे बच्चे, मैं, मेरी विश थी कि मेरे बच्चे भी मुझसे पूछें कि ये मेरे घर में एस पी साहब हैं, आगा नासिर साहब आते हैं, महमूद हसन साहब हैं, जितने भी स्टूडेंट हैं बड़े बड़े अहदों पे माशाल्लाह, वो जब आते हैं तो मैं उनको, ये बच्चे बताते हैं पापा अंकल नासिर आए हैं, अंकल कैप्टन यासर आए हैं, तो मैं उनको कहता हूँ उनको बिठाओ, आ रहा हूँ मैं। Arif Siddiqui जब भी मेरे घर में आता है तो मैं अपने बच्चों को कहता हूँ कि ठहर जाओ, मुझे तैयार हो लेने दो, क्योंकि Arif Siddiqui ने मुझे कभी भी कैजुअल नहीं देखा था। He don't like to see me casual. मैं उसके लिए हमेशा तैयार होकर खड़ा होता था।
एनी प्रॉब्लम? मैं क्योंकि मुझे पता था कि Arif Siddiqui जैसे मुझे देखना चाहता है मैं उसको वैसे नज़र आऊँ। पिछली बात करते हैं तो हमने बहुत जल्द आरिफ साहब ने ब्लैक बेल्ट दी, बहुत बड़ा फंक्शन। आ, आज तक ओकाड़े की तारीख में ऐसे फंक्शन नहीं हुए। ये भी वन ऑफ द है, वन ऑफ वही, वही फंक्शन उस, उस कैलिबर से बहुत अच्छा फंक्शन है क्योंकि आप लोगों की फैमिलीज़ हैं। अदरवाइज बहुत बड़े बड़े फंक्शन हुए और सारा क्रेडिट आरिफ साहब को जाता है, आरिफ साहब ने करवाए। आप लोग उसमें हिस्सा होते थे, उस वक्त नौजवान होते थे आप लोग, आप लोग उसमें पार्टिसिपेट करते थे। हमने वर्ल्ड चैम्पियनशिप में आरिफ साहब सेलेक्ट हुए pakistan की तरफ से। मैं बहुत शॉर्टकट बतला रहा हूँ। बहुत सारी नेशनल चैम्पियनशिप खेली। आरिफ साहब ने मुझे आर्मी में इंट्रोड्यूस करवाया। हम लोग यहाँ ओकाड़ा कैंट में रहते थे, वहाँ आर्मी को training करवाई, पुलिस को training करवाई, कॉलेजेस में कराटे इंट्रोड्यूस करवाई। गर्ज ये कि जब आरिफ साहब कराटे करने आए तो ओकाड़ा से कराटे बाहर निकली, ओकाड़ा से कराटे दीपालपुर में गई, रेनाला में गई, पूरे पंजाब में हम लोगों ने, पूरे पंजाब में हम लोगों ने कराटे की। और मैं एक दिन कहीं जाता था कराटे करवाने के लिए, दूसरे दिन मैं पिंडी जाता था, सरगोधा, ओकाड़ा, फैसलाबाद, मेरा यही काम होता था, मैं घूमता रहता था। उस वक्त आई मीन इतनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती थी, शादी नहीं की हुई थी, लेकिन शादी के बाद भी मेरा यही तरीका रहा। मैं आज इस मौके पर आप लोगों को, आप तमाम इंस्ट्रक्टर जितने भी हैं, आप लोगों को जहां मैंने मुबारकबाद दी है, वहां आपकी फैमिली को, आपकी मिसेज़ को मैं खराज तहसीन पेश करता हूं, क्योंकि अगर आप लोगों की ये बीवियां ना होती तो आप लोग कभी Inayat Ullah ना होते, कभी आप लोग Arif Siddiqui ना होते। ठीक है, जितना सेक्रीफाइस, जितना सेक्रीफाइस आपकी मिसेज़ ने किया है, मुझे याद है, मुझे आप लोग कब से जानते हैं, जबकि अब जब जिनके वालिदैन अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे जो फौत हो गए, जो ज़िंदा हैं, अल्लाह ताला उनकी दर्जात बुलंद करे, सेहत तंदुरुस्ती दे। मुझे याद है कि आप लोग मुझे उस वक्त से जानते हैं जब आप लोग कराटे करके घर जाते थे तो अम्मी ने कहना यार कि क्या काम करना शुरू कर दिया है, टांगे तोड़वा के रोज़ आ जाते हो। बाप वालिदैन ने कहना, वालिद साहब ने कहना यार और भी कोई काम है, ये क्या शुरू कर दिया टांगे मारनी, कोई पुलिस अफसर बन जाओगे, कोई कैप्टन बन जाओगे। ये सारी आवाज़ें सुनने को मिलती थी। उसके बाद फिर शादियाँ हो गई, आप लोग बेगमात आ गई, हम फिर भी उसी उसी ट्रेन में रहे। फिर इन्होंने शुरू कर दिया, किधर इनायत साहब को और कोई काम नहीं, रोज़ दूसरे दिन लाहौर से आ जाते हैं, आज आप किधर जा रहे हैं। आरिफ साहब को, आरिफ साहब ने अपनी वाइफ सेलेक्ट करने में बहुत आ, कमाल, अल्लाह ताला ने इनको महारत दी और अल्लाह ताला ने इनका जीवन साथी बहुत अच्छा बनाया, बहुत सब्र वाली औरत है वो, ठीक है। इन्होंने कहना शुरू किया, आपकी मिसेस ने शुरू कर दिया कहना, सैफ साहब ने कहा जी अब और कोई काम नहीं, रोज़ टांग तोड़वा के आ जाते हैं, कराटे में क्या कर लेंगे आप। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने आपकी हर वो बात मान लेनी। मुझे याद है कि मैंने शादी वाले दिन अपनी वाइफ को कहा कि शादी, मेरी शादी अब हुई है, मेरी कराटे की शादी 25 साल पुरानी है, ठीक है। मेरी कराटे वाली वाइफ को आप कुछ नहीं कहोगी तो ये आपको कुछ नहीं कहेगी।
बिलीव मी, मैंने इनको कहा कि मेरी कराटे वाली वाइफ को आप कुछ नहीं कहोगी तो ये वाली वाइफ आपकी आपको सौ सौतन नहीं बनेगी। और मैंने बहुत सारा इनका टाइम ऐसे घर के बहुत सारे इनके फंक्शन में नहीं गया, मैं नहीं जा सका, इन्होंने सब्र किया। बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम जहां मुझे बहुत ज़रूरी होना था, मैं नहीं जा सका। आज मेरा फंक्शन है, आज मेरे इंग्लैंड जाना है, आज मैं ये because of only because of only karate and you guys, ठीक है, इन्होंने सब्र कर लिया। आज उस सब्र का नतीजा ये हुआ कि आज ये वहाँ पिछले दिनों हम लोगों को एक इंटरनेशनल अवार्ड मिला इंग्लैंड में, तो गोरों ने बताया हमारे बारे में, मेरी फैमिली के बारे में, इनको बुला के अवार्ड दिया, मुझे अवार्ड दिया, मुझे अभी कुछ दिन पहले भी एक अवार्ड दिया उन्होंने। अब अल्लाह ताला का ये शुक्र हो गया कि वो सारी जो आप लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं वो कुर्बानियाँ कहीं रायगा नहीं गईं। और मैं आप लोगों के ज़रिए से आप लोगों के बच्चों को इंक्लूड इंक्लूडिंग माई डॉटर्स, मैं आप लोगों को एक मैसेज है शौहर के लिए कि शौहर का हुक्म जो है वो अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा हुक्म दिया शौहर के लिए। शौहर का हुक्म को बच्चियों को मैं कह रहा हूँ जिनकी अभी शादियाँ होनी हैं, बिल्कुल इनकार ना करें। जब आप इनकार नहीं करेंगी, जब आप सब्र करेंगी, आप देखेंगी कि अल्लाह ताला आपको, आप ये कहेंगी कि हमें है हुक्म अज़ान ला इलाहा इल्लल्लाह, तो देखें कि आप लोगों को भी अल्लाह ताला इसी तरीके से स्टेज पे बुलाएगा, इज़्ज़त मिलेगी, आप लोगों के शौहर भी इसी तरीके से इज़्ज़तदार इंसान होंगे, मुआशरे में इज़्ज़त होगी, और सबसे बड़ी ये अल्लाह ताला खुश होंगे। आज अपने छोटे छोटे बच्चों को लेके आए हैं तो ये सोच रहे होंगे कि आज कैसे मेरे बच्चे शादी शादी की तरह तैयार होके आए हैं, आप लोग भी इसी तरीके से आए हैं। यहाँ कोई वलीमा नहीं है, कोई दुल्हा नहीं है, कोई तेल मेहंदी नहीं है, लेकिन आप लोग कितने तैयार होके आए हैं। ऐसा क्या किया आरिफ साहब ने आप लोगों के लिए कि आज आप लोग अपनी फैमिली के साथ आए हैं। खुदा करे कि ये सिलसिला इसी तरीके से चलता रहे। अल्लाह ताला आप लोगों को, आपके बीवी बच्चों को, और इन फ्यूचर मैं बिल्कुल चाहूँगा कि आप लोगों के बच्चों में आप लोग उनको मोटिवेट करें कि फ्यूचर में कोई ऐसा प्रोग्राम करवाएं जहां जैसे आज मैं आया हूं फैमिली के साथ, आरिफ साहब आएँ अपनी फैमिली के साथ और आपके बच्चे उस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज़ कर रहे हों, और इंशाअल्लाह टाइम विल कम, इंशाअल्लाह टाइम विल कम। मैं बता रहा था हम लोग वर्ल्ड चैम्पियनशिप में चले गए। वर्ल्ड चैम्पियनशिप से हम लोगों ने pakistan की नुमाइंदगी, पहली दफ़ा pakistan की टीम गई थी। हमें लैक ऑफ एजुकेशन, कराटे की इतनी एजुकेशन नहीं थी हमें, हमें मैट के ऊपर, इंटरनेशनल मैट के ऊपर पहली दफ़ा हम लोग मैट के ऊपर चढ़े थे तो हम लोग ख़ुद स्लिप हो रहे थे, ख़ुद गिर रहे थे। उसके बाद आरिफ साहब ने वहाँ मज़ीद training की, तीन साल वहाँ रहे, इन्होंने अपनी एजुकेशन की, इन्होंने कराटे में बहुत training की बड़े बड़े लेजेंड से, कानाजावा और और बहुत से मास्टर से। पीछे उकाड़ा का क्लब तो ख़राब होना ही था, मैं फिज़िकली बहुत ख़राब हुआ क्योंकि मुझे आ, मेरी सपोर्ट थी। मैं लाहौर में बैठा होता था, मेरे लाहौर के बहुत सारे काम आरिफ साहब ने करने होते थे। हम एक एसोसिएशन थी, शोतोकान कराटे डोजो उस वक्त एसोसिएशन थी, जिस वक्त अभी ये सेंटर ऑफ एक्सीलेंसी नहीं बना था। मैं उस वक्त की बात कर रहा हूँ eighty two one three four five till nine ninety तक। आरिफ साहब, मैं दो दफ़ा आरिफ साहब के साथ वहाँ आरिफ साहब को मिलने इंग्लैंड गया और आप यकीन कीजिए अल्लाह ताला इनको बहुत इज़्ज़त दे, इन्होंने वहाँ मेरी इस तरह से रिस्पेक्ट करवाई जिस तरह से आज मैं आया हूँ, इसी तरीके से मुझे इंग्लैंड में बैनर लग के रिस्पेक्ट हुई मेरी। लोगों ने, गोरों ने, उनको पता चला कि यार कोई Arif Siddiqui है और कोई उसका उस्ताद आ रहा है। आरिफ साहब को वहाँ गैंगस्टर कहते थे। आरिफ साहब जब लंदन में निकलते थे, लंदन में निकलते थे तो इनके साथ आठ दस बारह स्टूडेंट होते थे जो मेरा इंतज़ार कर रहे होते थे कि सर ने आना है, हमने कराटे शुरू करनी है, हमने कराटे में ये करना है, हमने वो करना। दो दफ़ा मेरा इत्तेफाक हुआ वहाँ इंग्लैंड जाके आरिफ साहब को मिलने का, इनकी training देखने का। ये वहाँ जॉब करते थे, ये वहाँ स्टडी करते थे। और आरिफ साहब की शुरू से आदत है कि ये माशाल्लाह बहुत सारी बुक्स लिखी आरिफ साहब ने, आपको पता ही है। आरिफ साहब ने मेरे लिए भी बहुत कुछ लिखा। उस वक्त जब वो टाइम था जब मैं आरिफ साहब से अलहदा थोड़ा गैप आया और मेरे साथ फ़रहत अब्बास शाह बहुत बड़े शायर हैं पंजाब के, वो मेरे रिवाज गार्डन में रहते थे, हमारे <clears throat> सॉरी फ्लैट्स में रहते थे। वो शेर लिखते थे, लेफ्ट हैंड से लिखते थे, उनके साथ कंपनी थी, तो कहते हैं ना सोबत का असर हो जाता है, तो शेर लिखते थे। मैं, मैं भी बैठ में कभी कभी एज भी थी मेरी वो शेर व शायरी वाली, तो लुकमे भी दे देते थे हम लोग, उनको बताते भी थे। उस वक्त मुझे मुझे याद है आरिफ साहब के साथ के लिए मैंने लिखा था और मुझे अल्लाह ने मौका दिया, मेरा दिल था कि कहीं मुझे मौका मिले, क्योंकि बहुत लंबी तकरीर करने के बजाय कई दफ़ा कोई बहुत अच्छे लिखने वाले चंद अल्फाज में अपने शेरों में भी शेर पढ़ के गए, बहुत अच्छा था। तो उस वक्त मुझे याद है कि आरिफ साहब के लिए मैंने लिखा था, ये मेरे बच्चों को नहीं पता कि मेरे ये वाले जरासीम मेरे बच्चों ने कभी नहीं देखे, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी कराटे की बातें हम लोग घर जाके करते ही नहीं थे, या ये इतना मार मूर खा के जाते, ये लोग मुझे बहुत मारते थे, हर बंदे को याद है इन्होंने मुझे कितना मारा हुआ है। तो हम लोग जाके मैं लाहौर, और मैं लाहौर से बस में आता था, यहाँ से वापसी में ये लोग मुझे बिठाते थे, नॉन स्टॉप एक गाड़ी आती थी, पता नहीं उसका क्या, मुल्तान से नॉन स्टॉप वो लाहौर उतरती थी। लाहौर से मेरा स्टेशन से मेरा घर साढ़े तीन चार किलोमीटर दूर था, तो मैं उस वक्त तांगे चलते थे, रिक्शे वगैरह नहीं मिलते थे। मैं अपने अंदर डिसाइड करके बैठा होता था कि अगर स्टेशन से बाहर वाले टांगे में पांच पैसेंजर्स होंगे तो I will go they with them, otherwise मैं पैदल जाऊंगा। और मुझे अक्सर ये होता था कोई चार तो पाँच तो होते नहीं थे, रात को तीन चार बजे मैं लाहौर पहुंचता था, तो मैं कई दफ़ा पैदल, बहुत अक्सर मैं तीन चार किलोमीटर पैदल ही चले जाता था। लेकिन पैदल जाने का इनाम ये मिलता था, अल्लाह ताला मेरी वालदा को जन्नत नसीब करे, बुलंद दर्जात करे। मेरे पाँव की आवाज़ आती थी तो वो खिड़की में खड़ी होती थी। आज की बीवियाँ ऐसी नहीं हैं, और अगर हैं तो आप लोग जन्नती हो। मेरी पाँव की आवाज़ आती थी तो मेरी वालदा खिड़की में खड़ी होती थी, तो ऊपर से Inayat Ullah आ गए हो? हाँ जी आ गए हो। मम्मी आप जाग रही होती। शी फील, कहती है कि मुझे फील होता है कि जब स्टेशन से उतर जाते हो तो मुझे पता चल जाता है कि आ रहा है। और आधी रात को, रात को दो तीन ढाई तीन बजे मैं अकेले ही घर जा रहा होता था मोहल्ले में, क्योंकि जाहिर है उस वक्त कोई भी नहीं होता था। तो आज वाला दौर नहीं होता था, बारह बजे टीवी बंद हो जाता था, कौमी तराना सुन के ख़त्म हो जाती थी स्टोरी। आज सारी रात ये मामला चलते हैं। खैर, हम लोग शेर पढ़ रहे थे। आरिफ साहब के लिए शेर उस वक्त लिखा था जब मैं बहुत उदास था इनके लिए, लेकिन इन्होंने बहुत तरक्की की वहाँ जाके, बहुत अच्छा लगा। हम उन टीचर्स में से हैं जिनके स्टूडेंटों ने तरक्की की और हम फी, हमने फील किया कि ये हमारी तरक्की है, हम खुश होते थे। लेकिन इश्क जो है ना वो और टाइप का होता है। तो आरिफ साहब के लिए उस वक्त मैंने शेर लिखे थे कि जलती बुझती धूप में सर्द हवा में रहना सीख लिया। ये शेर तो अरफ फरहत अब्बास साहब का था, लेकिन हम चोरी करते होते थे या मैं भी एडवाइस करता होता था उसको। जलती बुझती धूप में सर्द हवा में रहना सीख लिया, तुझसे बिछड़ कर हिजर का एक एक मौसम सहना सीख लिया। और साहिल साहिल टकरा के जब चूर हुए तो हमने भी दरिया में लहरों की, लहरों की दरिया में लहरें बनकर बहना सीख लिया। और अपना दुख बस अपना ही दुख होता है ये जान लिया, अपने आप से अपनी सारी बातें कहना सीख लिया। और तुझसे बिछड़ कर मैं तो आरिफ भटक रहा हूँ क्लबों में, तूने लेकिन मुझसे बिछड़ कर आगे बढ़ना सीख लिया। ये उस वक्त मैंने आरिफ साहब के लिए लिखा था, क्योंकि आरिफ साहब भी लिखते थे। आरिफ साहब के लिए मैं चार शेर और लिखे थे जो आज की ये पूरी तकरीब की पूरी आ, पूरी तीस पैंतीस साल की आ, कह लें उसमें मोहब्बत है। आरिफ साहब को CentreofExcellence खोला I think thirty one years. हाँ, आरिफ साहब ने मुझे कहा जी कि मैं एक सेंटर खोलना चाहता हूँ जिसका नाम, हमने यहाँ शोतोकान कराटे डोजो खोला था, CentreofExcellence ही रखना है। सिखाना क्या उसमें, कराटे जो सिखा रहे हैं तो ठीक है खोलें, क्लब खुल गया। यहाँ से वो जो माएँ कहती थी कि तुमने कौन सा इंस्पेक्टर बन जाना है, तुमने कौन सा कराटे करके टांगे तोड़वा के आ जाते हो, डॉक्टर बन जाना है, इस क्लब में से CentreofExcellence में से इंस्पेक्टर भी बने, वो पुलिस इंस्पेक्टर भी बने। आज आ, मेरे साथ कैप्टन यारस, यासर नहीं आया आर्मी में, वो कैप्टन भी बने, डॉक्टर्स भी बने, और बेशुमार शोबा में, बहुत बेशुमार डिपार्टमेंट में CentreofExcellence के स्टूडेंट बच्चे जो जिन्होंने कामयाबी हासिल की, वो तमाम लोगों को बनाने में, वो तमाम लोगों का यहाँ तक पहुँचाने में आ, कोई शक नहीं, मेरा भी उसमें बहुत ज़्यादा हाथ है, लेकिन ये सारा क्रेडिट Arif Siddiqui साहब को जाता है। मैं अपनी मिसेस को बताया कि जब Arif Siddiqui साहब ने एक प्रोग्राम क्या किया और इन्होंने PhD ली, उसमें आपने PhD का आपने डॉक्टरेट की। उससे पहले मेरे बच्चे, मेरी वाइफ अभी भी आगा नासिर को नासिर कहती हैं, महमूद अल हसन डीएसपी हो गया उसको डीएसपी कहती हैं, बल्कि डांटती भी हैं, कई दफ़ा बहुत डांटती हैं। हुमायूं मुस्तफ़ा सैफ गेम का गोल्ड मेडलिस्ट है, वो आज भी हुमायूं ही हैं। आरिफ साहब जब मैंने, मुझे मेरी वाइफ ने कहा था कि मैं कहूँगी, लेकिन वो कहती हैं कि आप खुद बता दें। आरिफ साहब जब डॉक्टर बन गए तो मेरे बच्चों के लिए, मेरी वाइफ के लिए, मेरे लिए, मेरे तमाम दोस्तों के लिए उनको मेरी तरफ से हुक्म हो गया था कि अब डॉक्टर Arif Siddiqui कहना है, आरिफ साहब कहना है, सिर्फ आरिफ नहीं कहना। और अल्लाह का शुक्र है कि मैं उसमें बहुत कामयाब हूँ। मेरे जानने वाले, मेरे हल्का अहबाब वाले, वो दोस्त जो आरिफ साहब के दोस्त भी थे, जो अभी भी आरिफ को आरिफ हुमायूं मुस्तफ़ा वो ऐसे ही हैं, ठीक है, लेकिन मेरी मौजूदगी में आज भी वो आरिफ साहब कहते हैं, Arif Siddiqui साहब कहते हैं। मैं समझता हूँ ये मेरी बहुत बड़ी कामयाबी है कि मेरे, मेरे लिए बड़ी कामयाबी है कि आरिफ साहब का, मुझे कोई लंगोटिया मिल जाए, मेरे लंगोटी है ही नहीं, सारे स्टूडेंट हो गए, लेकिन कोई ऐसा होता है ना, कहते जो आपको ओए कह के बुला ले, कभी कभी लोगों को अच्छा भी लगता है। अच्छा, हम लोग ढूंढते हैं, अल्लाह का शुक्र हो गया कि वो लोग नहीं रहे हमारे साथ, वो भी आगे कह देते हैं क्या कर रहा है, लेकिन एक दो बंदे आरिफ साहब की ज़िंदगी में अभी भी हैं, वो इनके सीनियर हैं, वो अभी भी मैं देखता हूँ, ओ यार छाड़ आरिफ तू की करना मैं, अच्छा, लेकिन मैं जब देखता हूँ कि मेरे सामने कह रहे हैं तो यकीन करें मुझे इतना प्राउड फील होता है कि वो अगले मिनट में आरिफ को कह रहे होते हैं, नहीं आरिफ साहब क्या कर रहे हैं यार आप, ठीक है। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है ये बात कि आरिफ साहब को अल्लाह ताला ने आरिफ साहब, आरिफ को आरिफ बनाया। इन्होंने एक किताब में लिखा कि Inayat Ullah वो शख्स है जिसने आरिफ को Arif Siddiqui बनाने में कोशिश की। मैं दुआ गो हूँ अल्लाह ताला आपको बहुत इज़्ज़त दे, क्योंकि आपका मुकाम जितना बुलंद होगा मुझे उतना ज़्यादा प्राउड होगा, और इंशाअल्लाह ये सिलसिला इसी तरीके से चलता रहेगा। आप लोगों को एक दफ़ा फिर, और एक और ख़ास बात थी कि ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करने वाले तमाम दोस्तों को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। हम लोग अक्सर रह जाते हैं, हर उस शख्स को जिसने एक कुर्सी भी लगाई, और हर उस शख्स को, कैमरामैन और जितने भी ऑर्गेनाइज़र हैं यहाँ बच्चे जितने भी आए हुए हैं, मैं दिल की गहराइयों से आप लोगों को इस प्रोग्राम, वंडरफुल प्रोग्राम की मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैंने आरिफ साहब को कहा कि हमारे प्रोग्राम में कोई स्पॉन्सर नहीं होता। आरिफ साहब ने कहा सर प्रोग्राम में स्पॉन्सर इसलिए नहीं है कि कोई वो अमीर आदमी है, कोई वो लैंडलॉर्ड है, कोई वो प्लॉटों का मालिक है, वो इसलिए स्पॉन्सर है कि he is a very gentleman, और बेशक इसमें कोई शक नहीं है। थैंक यू वेरी मच, आपका, आपकी कंट्रीब्यूशन का बहुत शुक्रिया। और आप लोगों का जितने ब्लैक बेल्ट, जितने भी दोस्त आज कामयाब हुए उनका शुक्रिया। उनकी वाइफ, मेरी बच्ची हैं आप लोग, मेरे या इधर आधी थोड़ी सी इधर बैठी हुई, थोड़ी सी इधर बैठी हुई है। दो जिनकी बीवियां हैं उनको दो दफ़ा मेरा सलाम। और अल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको खुश व खुर्रम रखे और आप लोगों को बाकी मादा ज़िंदगी में आई मीन आसानियाँ पैदा करे आप लोगों के लिए। Thank you very much. मेरी तरफ से आप लोगों को एक मरतबा फिर बहुत इस प्रोग्राम का बहुत मुबारकबाद। और आयशा मेरी बच्ची ने बहुत ज़्यादा बहुत अच्छी कंपेयरिंग की।